हेलो फ्रेंड्स, मैं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय हमारे देश में पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड को लिंक करने का प्रोसेस चल रहा है। इसकी लास्ट डेट 31 मार्च 2023 तक इसे आपको लिंक करना था, लेकिन काफ़ी सारे लोग अब भी ऐसे हैं जिन्होंने अपने पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड को लिंक नहीं किया है और पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड लिंकिंग को लेकर वो परेशान भी हो रहे हैं क्योंकि इसकी लास्ट डेट नज़दीक आ चुकी है। तो अब आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इनकम टैक्स इंडिया की तरफ से पैन आधार लिंकिंग की लास्ट डेट को लेकर के एक बड़ा अपडेट जारी किया गया है। इसकी लास्ट डेट को अब तीन महीनों के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी कि बढ़ा दिया गया है। अब आपको पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड लिंक करने के लिए और ज़्यादा समय दिया गया है। साथ ही साथ इनकम टैक्स इंडिया की तरफ से एक नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है, जिसके बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही आपको बताऊंगा कि पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड को लिंक करने की जो नई लास्ट डेट है वो क्या है, यानी कि किस डेट तक आप अपने पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड को लिंक कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ऑल पर दबाकर सेट कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो पैन आधार लिंकिंग की लास्ट डेट को लेकर के इनकम टैक्स इंडिया के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे एक बड़ी अनाउंसमेंट की गई है। ट्वीट करके और एक नोटिफिकेशन जारी करके इस संबंध में जानकारी दी गई है। यहाँ पे जब आप इनकम टैक्स इंडिया के ट्विटर हैंडल पे आएंगे तो यहाँ पे आपको बताया गया है कि जो पहले पैन आधार लिंकिंग की लास्ट डेट थी वो इकतीस मार्च 2023 थी। अगर आप इकतीस मार्च 2023 तक अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं करते तो आपका पैन कार्ड एक अप्रैल से निष्क्रिय कर दिया जाता, लेकिन अब इसकी लास्ट डेट जो है उसे तीन महीनों के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। अब आप तीस जून दो हज़ार तेईस तक अपने पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड को लिंक कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने अपने पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड को लिंक नहीं किया है तो भी अब आपके पास में तीन महीने का और समय है। तीन महीने के अंदर अंदर आपको अपने पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड को लिंक करना है। इनकम टैक्स इंडिया की तरफ से यहाँ पे एक नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है, जिसमें सबसे पहले तो आपको वही चीज़ बताई गई है कि पैन आधार लिंकिंग की जो लास्ट डेट है उसे तीस जून दो हज़ार तेईस तक अब कर दिया गया है। अब आप अपने पैन कार्ड आधार कार्ड को तीस जून दो हज़ार तेईस तक लिंक कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको बताया गया है कि फर्स्ट अप्रैल 2023 से आपका पैन कार्ड जो है निष्क्रिय हो जाता, लेकिन अब क्योंकि इसकी डेट बढ़ चुकी है तो अब आप यहाँ पे 30 जून 2023 तक अपने पैन आधार को लिंक कर सकते हैं। अब आपने अगर इस समय भी अपने पैन आधार को लिंक नहीं कर रखा है तो भी आपका पैन कार्ड निष्क्रिय नहीं किया जाएगा। साथ ही साथ आगे आपको बताया गया है कि फ्रॉम फर्स्ट जुलाई 2023, एक जुलाई 2023 से आपका जो पैन कार्ड है वो निष्क्रिय कर दिया जाएगा अगर आप 30 जून 2023 तक भी अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं करते हैं। तो आपको इस अपॉर्चुनिटी को बर्बाद नहीं करना है। आपके पास अब भी तीन महीने का समय है, आपको इस चीज़ को लाइटली नहीं लेना है। आपको 30 जून 2023 तक अपने पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड को लिंक करना है। अदरवाइज़ यहाँ पे आपको साफ साफ बताया गया है कि एक जुलाई से आपका पैन कार्ड जो है वो इनप्रोप्रिएट हो जाएगा, यानी कि निष्क्रिय कर दिया जाएगा। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप नहीं कर पाएंगे। आपका जो टीडीएस काटा जाएगा वो हायर रेट पे काटा जाएगा। इसके अलावा जो इंटरेस्ट की प्रॉब्लम है वो भी यहाँ पे आपको हो सकती है। किसी तरीके का आपको रिफंड चाहिए तो वो रिफंड आपको नहीं मिलेगा। इसके अलावा भी आपको काफ़ी सारी दिक्कतें हो सकती हैं अगर आप 30 जून 2023 तक अपने पैन के साथ में आधार को लिंक नहीं करते हैं। यहाँ पे एक चीज़ आपको और बताई गई है कि अगर आप 30 जून 2023 तक भी अपने पैन के साथ में आधार को लिंक नहीं कर पाते हैं किसी भी वजह से, तो भी परेशान होने वाली बात नहीं है। अगर आपका पैन कार्ड निष्क्रिय भी कर दिया जाता है तो आप 30 दिन के अंदर अंदर उस पैन कार्ड को दोबारा से एक्टिव करवा सकते हैं। उसके लिए आपको एक हज़ार रुपये की पेमेंट करनी है और जो पैन आधार लिंकिंग का प्रोसेस है वेबसाइट पर जाके उसे पूरा करना है और आपका पैन कार्ड दोबारा से जो है एक्टिव कर दिया जाएगा 30 दिन के अंदर। साथ ही यहाँ पे आपको बताया गया है कि काफ़ी सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको पैन आधार लिंकिंग में छूट है, यानी कि 80 साल से ऊपर, या फिर अगर आप एनआरआई हैं, इंडिया के नागरिक नहीं हैं, और साथ ही साथ अगर आप आसाम, मेघालय या फिर जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं तो उनको पैन के साथ में आधार लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको जानना है कि पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड किन किन लोगों को लिंक नहीं करना है तो इसके बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके आप उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो अगर अभी तक आपने अपने पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड को लिंक नहीं किया है तो 30 जून 2023 तक उसे ज़रूर लिंक करवा लीजिए, ताकि आगे चल के भी आपका पैन कार्ड काम करता रहे, वो निष्क्रिय ना किया जाए। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो comment बॉक्स में जाके ज़रूर लिखिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।